इसको decide कौन करेंगे माली जी कि अगर जस्टिस चंद्रचूर कहते हैं ठीक है उन्होंने दो महिने पहले हमें ये भेजा था तो दो महिने ऐसा कोई नहीं होता है हम तो कुछ और काम में बीजी थे और हम संग्यान लेने ही वाले थे कि फिर उनका लेटर आ गया तो इसको कैसे establish किया जा सकता है कि चंद्रचूर सहब ने इसको दबाया या वो इस केस को सुनने के लिए bonafide या competent authority नहीं है या उनके उपर ही conflict of interest का एक allegation लग रहा है कौन सुनेगा इसको फिर तो फिर तो फिर अगें जो है रोस्टर में तो जस्टिस को ही बताना पड़ेगा कि कौन सा बेंच सुनेगा तो आप देखे पहली चीज यह डिपेस नहीं रहता है आप कह रहेते हैं दो मैने का समय कुई सभी रहता है आप कैसा क्या आर्जांट म प्रोग्राम में जा रहा है इधर इंटर्व्यू दे रहे हो उधर फोटर खिचा रहे हो उधर जाके LGBTQ में स्पीस दे रहे हो तो आपको सब चीज़ों के लिए समय है और कोर्ट में करप्शन हो रहा है जज़ेस पर आन्ने हो रहा है उतने सीरियस बातों के लिए आपको गर सबसे बड़े आरोपी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है इस देश में अभी इस केस्ट में हमारे इसाप से सबसे बड़े आरोपी CGI, DY चंडर चुड़े है और हमने राश्टर पती जी को इसके बारे में अपना कंप्लेंट बेज दिया है लेकिन फिर तो रोस्टर अपने ही खिलाफ कौन? उनके खिलाफ अगर कोई हीरी होनी है तो वो तो रोस्टर लगाएंगे ना? अच्छा अच्छा पॉइंट बोला अपने अच्छा पॉइंट बोला इसके बारे में एक बहुत सही लाँ है कि जब कभी CGI के खिलाफ आरोप रहते वो इंट्रेस्टेट पार्टी होता है तो सेकंड सीनियर मोस्ट जच के सामने मैट रखा जाता है वो डिसाइड करता है कौन रोस्टर रहेंगा कौन नहीं रहेंगा इसका लाँ आपको मैं रिसेट दो केसे बताओ पहली केस तो वो है इसकी हुआ था तो आप अनिलेश ची ये तो लगभग स्टैब्लिस हो रहा है कि ज़स्टिस सोमें का कोई न कोई तो ऐसा लगता है कि अगर जस्टिस चंद्रचूर जो हमारे मुखे ने अधीस है अगर वो दो महिने तक इसमें बैठे रहे उसके अलावा भी एक ग्रॉस इंजस्टिस है कि जिस जज का ट्रांसफर हो गया है वो कैसे वहां पर बना हुआ है ये तो पहले हीरि कोई साक्ष है कोई आधार का की इस वज़े से इनका ट्रांसफर नहीं हुआ है ना ने मेरे पास कोई आधार नहीं है कि कि वज़े से वहां रुक्य हुए है मैं जस्ट और में जो लिखा है उसके बारे में बोल रहा हूं और सुप्रीम कोड के कोई रिजन मैंने देखा नहीं है कि जिसके होजे से उनका रोका हुआ या जो भी कुछ है लेकिन मैं आपको शौर्प में बताता हूं देखिए जो हमारे जस्टिस कृष्णायर साब ने कहा था रगभीर सिंग की केस में उन्होंने कहा था देखो जनता बेवकूप नहीं है और आप जनता को बार-बार बेवकूप नहीं बना सकते आपने जनता का विश्वाद एक बार खो दिया तो वापस पाना बहुत मुश्किल होगा तो आप अक्टिंग मत कर किया करो क्लियर कैसे क्लियर बात करने की अगर इसमें क्लियर है या ऐसा हुआ है क्या करते मालुमें कैसे मामले में में विश्वाजू पर रखने का दूसरे विश्वे बात करने की अरे लेकिन जस्टिस गंगोपात्य जी ने ऐसा ओपन नहीं बोलना चाहिए था क्यों नहीं बोलना चाहिए था आपको कंप्लेंड करती आप कुछ आक्शन नहीं ले तो भोलेंगे ने तो क्या बलकि इनको एप्रिशेट करना चाहिए ऐसे जज़ेस को उन्होंने अपने विनम्रता से पुरा रिप्रोडूस किया और कहा कि कि इस सब के लिए चंद्रचुट जिम्मेदार करें लेकिन उन्होंने थोड़ा सा मतलब रिस्पेक्ट रखा आप बोलो या पिर तोड़ा सा डर गया होंगे कि चलो कालीजे में वह बैटाया मुझे बात में तकलीप देगा इस कारण से वह बेचारे बोल नहीं पाया ऐसा हमको लगता है तो ये इस केस में दूसरों को आरप करते हैं सुनो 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 भोलानात का ब्रश कटर एक बैटरी से चलने वाली मशीन है जिसका चार्जिन समय 3.5 घंटे हैं इसे हम 6-8 घंटे बिना रुके चला सकते हैं एक बार चार्ज करने पर ये 16,000 स्क्वेर फीट गेहू चावल बजरा जोवर के खेट काट सकता है जबकि इसी कार्य को पेटरोल ब्रश कटर 1000 रुपए पेटरोल का खर्चा करता है